आज बात करते हैं economics ऑफ ACs की। आजकल चल रही हीट वेव की वजह से ACs की डिमांड बहुत बढ़ गई है। माइक्रो इकोनॉमिक्स में फैक्टर्स अफेक्टिंग डिमांड की लिस्ट में अदर फैक्टर्स का एग्जांपल है वेदर कंडीशंस। इस सीजन करीब 14 मिलियन एसी सेल हुए India में। ACs की मार्केट हर साल 12 परसेंट सी से ग्रो कर रही है और 2028 तक ACs की मार्केट 50,000 करोड़ रुपीस तक पहुंचने की एक्सपेक्टेशन है। 2040 तक India चाइना को ओवरटेक कर लेगा as world's biggest AC consuming market. Currently world में करीब 200 मिलियन ACs बनते हैं, जिसमें चाइना करीब 80 मिलियन ACs एनुअली कंज्यूम करता है और India करीब 10 मिलियन ACs कंज्यूम करता है। एक रिपोर्ट के अनुसार इस बढ़ती डिमांड को पूरा करने के लिए एसी कंपनीज को अपने components China, Taiwan, Malaysia, Thailand और जापान जैसे देशों से एयरलिफ्ट करने पड़ रहे हैं। एसी इंडस्ट्री अभी इंपोर्ट्स पे डिपेंडेंट है, क्योंकि एक एसी का 60 टू 65 परसेंट वैल्यू इम्पोर्ट होता है, जिसमें कंपोनेंट्स जैसे कंप्रेसर्स, पीसीबीज, फैन मोटर्स शामिल हैं। एक एसी की कॉस्ट में कॉपर और एल्यूमिनियम की भी कॉस्ट सिग्निफिकेंट होती है।